सर कितना ही कोशिश कर लेना, कितना ही सोच लें, किताबों को लेके बैठ जाना, हमारा पढ़ने का मन नहीं कर रहा। मतलब it is, we are not feeling like studying. और मैं आपको एक बात बताऊं ना, ये जो आप सोच रहे हो ना, I think it's very normal. You know why? Because I feel you people have a lot of time. कहीं ना कहीं आपके जब तीन महीने हैं और आपको दिख रहा है यार एग्जाम तो तीन महीने बाद है, बाद में भी पढ़ेंगे तो काम चल जाएगा, तो अभी पढ़ के कोई फायदा नहीं है। But let me tell you, जब अभी आपके पास टाइम है तो आपके पास, पास पढ़ने का मन नहीं है, और जब आपके पास टाइम नहीं होगा ना तब आप पढ़ने का बोलोगे यार अब मेरे को पढ़ना है, तब फिर प्रेशर फील होगा एंड then उस टाइम पे कुछ नहीं कर पाएंगे। तो अभी मैं आपको सिंपल सी बात बताता हूं, अभी रिसेंटली एक बहुत फेमस चैलेंज फेमस हुआ था सेवेंटी फाइव हार्ड। मैं आपको कहता हूं सेवेंटी फाइव हार्ड गया भाड़ में। आप वन डे EASY Challenge लोगे मेरे से, अगर ये वन डे EASY Challenge आप पूरा करते हो ना, ट्रस्ट मी आपका कंटिन्यूअसली एक बढ़िया मामला बन जाएगा। सर क्या मतलब है इसका? मैं कहता हूं एक वन डे EASY Challenge है, आपने कल के दिन को प्लान करना है। आपने ये प्लान करना है कि मुझे आज चार पांच कौन से टॉपिक्स करने हैं, आज कौन सी चीज पढ़नी है, और जो भी वो प्लान है जैसे जैसे वो प्लान आप अचीव करते जाओ उस पर टिक लगाते जाना और at the end of the day analyse करना कि आपसे सेवेंटी फाइव हार्ड तो छोड़ो, क्या वन डे इजी हो पाया या नहीं। सिंपल है, let's keep it very simple. हाँ सर। एंड जब आप वो वन डे EASY Challenge रात को कंप्लीट करोगे, ट्रस्ट मी, जब आप खुद के बनाए हुए प्लान्स को इंप्लीमेंट करोगे, उन पे एक्शन करोगे, उनको अचीव करोगे, आप खुद मोटिवेटेड फील करोगे उस वन डे इजी को वापस कंटिन्यू करने के लिए। दिक्कत ये आती है, हम ये सोचते हैं यार ये तीन महीने हम कैसे कंसिस्टेंटली पढ़ पाएंगे। मैं कहता हूं तीन महीने है ही नहीं, आप कल पे फोकस करो। आप बस अपना पूरा का पूरा जो डेडिकेशन है कल पे लगाओ कि कल पे मुझे अच्छे से पढ़ाई करनी है। अगर मेरा कल अच्छा हो जाएगा ना, मैं कहता हूं day after tomorrow will be even better, क्योंकि आपको खुद आदत पड़ जाएगी इस किक की। मैं सच्ची बताऊं ना, असली खुशी, असली मजा तभी आता है जब हम अपने लिए कुछ करते हैं। कोई और हमारे लिए करे, इट फील्स गुड कि जैसे मम्मी पापा से पैसे लिए उड़ा दिए, अच्छा लगता है, बट वो सेटिस्फैक्शन नहीं मिलती। सेटिस्फैक्शन तभी मिलती है जब हम खुद के लिए कुछ करते हैं। तो मैं आपको कहता हूं just focus on one day, यानी टुमारो। आपने बस कल पे फोकस करना है और जो आपका एक दिन है उसको अच्छे से प्लान करो, उसके जो प्लान है उसको एग्जीक्यूट करो। Keep it very simple and once it is executed do let me know in the comments क्या आपने वो चीज अचीव किया नहीं। तो सबसे पहले अभी आपने मेरे को कमिटमेंट करना है कमेंट सेक्शन में कि I will take up this one day easy challenge, यानी मैं अपने इस दिन के टारगेट्स को बनाऊंगा, टारगेट्स को अचीव करूंगा, टिक टिक करते चलोगे तो मजा आता जाएगा। एंड then फिर उसके बाद सेकंड कमेंट जो आपने यहाँ पे आके करना है, अगर आप अपना भला चाहते हो, सोचते हो कि मुझे I want to do something for myself, मुझे इस चीज को ब्रेक करना है जो पढ़ने का मन नहीं करना, मुझे एक्चुअल में मन बनाना है, तो फिर आपने सेकंड चीज बतानी है कि क्या आपने वो चीज अचीव करी या नहीं, और अगर अचीव करी तो कैसा लग रहा है। तो this is my challenge for you, one day easy challenge. Let's see कितने लोग हैं जो इसको अचीव करते हैं, कितने लोग हैं जो अपने लिए कुछ कर दिखाते हैं। बिकॉज देखो सिंपल सी बात है, ये बोलना कि मैं ca बनना चाहता हूं, मैं बहुत मोटिवेटेड हूं, मैं अपनी फैमिली के लिए कुछ करना चाहता हूं, बोलना बहुत आसान है, करना उतना ही मुश्किल है। तो मैं ये देखना चाहता हूं कि क्या आप 75 हार्ड छोड़ो, वन डे इजी अचीव कर पाते हैं कि नहीं। तो thanks a lot for watching this video. Let's see who all take up this challenge and who all do really really well. बस मेरी आपसे एक ही ख्वाहिश है, this is the time, make the most of it, so that future में जाके कभी कहीं रिग्रेट ना हो कि काश मैं अच्छे से पढ़ लेता, काश मैं अच्छे से मेहनत कर लेता। ये काश वाली चीजें ना अच्छी नहीं लगती। तो just give your best and yes, चेहरे पे स्माइल रखना, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। See you all in the next video. अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो do subscribe it and yes, let's catch up later.